इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं the salon, men's parlour and spa, near by Adarsh petrol pump, Bilaspur road, Sarangarh.
संतुष्ट है सर, मैं कांग्रेस से सरकार से बहुत संतुष्ट हूँ मैं।
फ्रीजर लगा था, मुश्किल से 2 महीना चला है, उसके बाद बंद पड़ा है सर।
नहीं, वहाँ देखें सर, वहाँ सब चीज़ है आ रही है।
पानी और दूसरा यहाँ रहने के लिए व्यवस्था नहीं है, मतलब
पानी की समस्या है, यात्रियों के बैठने की समस्या है।
तो नगर पालिका इस पर कुछ कर नहीं रही है,
इस पर कुछ नहीं कर रही है सर। वो
स्थानीय यात्री जो रात को रुकते हैं उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। पुलिस चौकी भी है तो बस स्टैंड से बाहर। नमस्कार, हम सारंगढ़ विधानसभा क्षेत्र में हैं और यहाँ राजनीतिक माहौल अब गरमाया हुआ है। कांग्रेस के लगभग 19 नाम दावेदारी के लिए गए हैं, जिसमें वर्तमान विधायक उत्तरी जांगड़े हैं, पूर्व विधायक पद्मा घनश्याम मनहर हैं, उनके पति घनश्याम मनहर हैं, युवा नेता विनोद भारद्वाज हैं, उनकी पत्नी अनिका भारद्वाज हैं। अब हम जिस खबर को लेकर आज जनता के बीच आए हैं उसे बता दें कि वर्तमान में जिला मुद्दा को लेकर उत्तरी गणपत जांगड़े पुनः हम मैदान में आ सकती है, लेकिन क्या उत्तरी गणपत जांगड़े के आगे भाजपा का कोई दावेदार है या नहीं? सबसे पहले हम दुकानदारों के पास चलते हैं, जिनसे राय जानते हैं कि क्या उत्तरी गणपत जांगड़े के सामने भाजपा का कोई दावेदार है या नहीं है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम दुर्गेश है।
पान दुकान कैसे चल रही है?
पहले से भी कम है क्योंकि मौसम बरसात में
जिला बनने के बाद बिक्री बढ़ी है या फिर?
जिला बनने के बाद आवागमन बढ़ा है तो आवाज से ही बिक्री बढ़ी है भैया, पहले से
अच्छा, जिला बनने की खुशी आप में है या नहीं?
है ना, बहुत ज़्यादा है।
अच्छा, अभी वर्तमान विधायक उत्तरी गणपत जांगड़े हैं और भाजपा ने अभी तक कोई ऐसा कोई दावेदार सामने नहीं लाया है कि उसकी टक्कर दे सके। आपको क्या लगता है भाजपा को कोई उम्मीदवार है जो उत्तरी गणपत जांगड़े को आने वाले चुनाव में टक्कर दे सकता है?
इसकी तो मुझे जानकारी नहीं है भैया, बाकी राजनीतिक माहौल गर्म है, चर्चाएं लोगों की शुरू हो चुकी है।
यहाँ एक नंदराम लहरे का चर्चा कुछ ज़्यादा ही चलता है, वो पुनः बीजेपी में प्रवेश कर सकते हैं, तो आपको क्या लगता है नंदराम लहरे की जो छवि है, क्या वो उत्तरी गणपत जांगड़े को विधानसभा चुनाव में टक्कर दे सकती है यदि बीजेपी उन्हें उतारती है तो?
नहीं, इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है।
तो चलिए और भी जनताओं से हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या उत्तरी को टक्कर देने वाले भाजपा के कोई नेता हैं, क्या कोई भाजपा का दावेदार है? और भी हैं हमारे साथ। भैया, आपका नाम क्या है?
रविंद्र केसरवानी है।
जैसा कि आप जान रहे हैं, अभी वर्तमान में उत्तरी गणपत जांगड़े हैं जो जिला के मुद्दे को लेकर पुनः टिकट के लिए दावेदारी किए हैं, लेकिन भाजपा ने अभी तक अपना पत्ता नहीं खोला है। तो आपको क्या लगता है उत्तरी गणपत जांगड़े के सामने भाजपा का कोई ऐसा चेहरा है जो उनको इस मामले में टक्कर दे?
अभी तक तो ऐसा नहीं लग रहा है, जब तक उन लोग उतारे नहीं हैं कैसे कह सकते हैं। वैसे भी उत्तरी गणपत जांगड़े का कार्यकाल अच्छा रहा है हमारे हिसाब से, तो जो सुन रहे हैं वो रिपीट करेगी, इसमें कोई दो मत नहीं है।
तो भाजपा का आप कार्यकाल आप भाजपा का देख चुके हैं, उत्तरी का भी देख चुके हैं, तो अभी आपको क्या लगता है, क्योंकि माहौल में ये सुना जा रहा है कि सारंगढ़ में बीजेपी आ सकती है,
ऐसे तो कोई लहर नहीं बना है, अब कैंडिडेट के ऊपर है,
तो उत्तरी आएंगे ऐसा लग रहा है आपको?
ऐसा लग रहा है।
तो यहाँ सभी लोग कह रहे हैं कि उत्तरी आ सकती हैं, उत्तरी गणपत जांगड़े पुनः अगर उन्हें दावेदारी की जाती है, उन्हें टिकट दी जाती है तो पुनः उत्तरी यहाँ पर जीत सकते हैं। और भी जनताओं से हम इस मामले में राय जानेंगे। अब दूसरी जगह ले चलते हैं जहाँ वहाँ भी जनताओं से जानते हैं कि उत्तरी गणपत जांगड़े के टक्कर में बीजेपी के क्या कोई दमदार नेता सारंगढ़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हाँ, तो ऑटो से सवार होकर फिर एक बार बस स्टैंड पे आ गए। अच्छा, ऑटो वाले से बात कर लेते हैं, थोड़े ऑटो वालों से भी जानकारी। क्या नाम है भैया आपका?
संतोष कटकवार।
अच्छा संतोष जी, बताएंगे ऑटो कब से चला रहे हैं? पेट्रोल वाला नहीं लग रहा है, बैटरी वाला लग रहा है?
बैटरी वाला लग रहा है सर, बैटरी वाला है ये।
फायदा किस में है, पेट्रोल में कि बैटरी में?
इसमें तो है सर।
कितना कमा लेते हैं रोज का?
रोज़ का 300-400 रुपये आ जाता है सर।
खर्चा कैसे निकाल रहे हैं इसका?
खर्चा मतलब किस्ती में लिया हो तो 300 रुपये, मतलब 200 रुपये वहाँ देता हूँ, महीना 600 रुपये देता हूँ।
पेट्रोल से ज़्यादा बेटर ये लग रहा है, राहत मिल रहा है कुछ ईवी से, क्योंकि अभी सरकार इलेक्ट्रिक व्हीकल ये सबको ज़्यादा बढ़ावा दे रही है, कुछ फ़ायदा मिल रहा है इससे आपको?
जी सर, मिल रहा है सर। हाँ
अच्छा, वर्तमान में कांग्रेस की सरकार है, उत्तरी गणपत जांगड़े आपकी विधायक है, उत्तरी गणपत जांगड़े के कार्य से कितना संतुष्ट हैं आप?
हाँ हाँ, बहुत संतुष्ट है सर मैं, कांग्रेस से सरकार से बहुत संतुष्ट हूँ मैं।
कोई समस्या तो नहीं है इस कार्यकाल में?
नहीं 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 नहीं,
किसी प्रकार कोई समस्या? यहाँ देख रहे हैं बस स्टैंड में अव्यवस्था का आलम रहता है, बस जैसे पारी बेतरतीब तरीके से खड़े रहती है, कोई समस्या होती है कि नहीं इन लोग का भी?
होती है सर, लेकिन मेरे को कोई समस्या नहीं होता। मैं क्योंकि ई रिक्शा का नाम से लिया हूँ इसको, मैं रिक्शा में चलाता हूँ।
जी,
ऑटो वाले मेरे को बोलते हैं कि उधर मत लगाया करो, लेकिन मैं लगाता हूँ।
हमसे ज़्यादा जनता के बारे में आप जानेंगे। बस स्टैंड में रोज़ाना हज़ारों सैकड़ों लोग आ जा रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं कि पानी पीने की पानी की व्यवस्था नहीं है, शौचालय नहीं है, है भी तो अवस्था का आलम है। जनता के बारे में
सब चीज़ है, पानी वानी सब चीज़ है, फ्रीजर में भी पानी है, यहाँ सेप्टिक भी है, शौचालय भी है, सब चीज़ है सर।
कहीं उत्तरी गणपत जांगड़े से यानी कि लोकप्रियता से तो नहीं बोल रहे हैं कि सब बढ़िया है बोल के?
नहीं नहीं नहीं, वहाँ देखें सर, वहाँ सब चीज़ है आ रही है, मैं नहीं बता रहा हूँ
अच्छा चलिए, ये ऑटो वाले थे जिन्होंने बताया कि ई रिक्शा से हमें बहुत फ़ायदा मिल रहा है। क्या नाम है भाई साहब आपका, कहाँ रहते हैं?
गणेश, यही सारंगढ़ में।
बड़ा लंबा लंबा बाल किए हैं यार, क्या फैशन चला रहे हैं क्या?
जी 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 ज़रूर, सैलून का दुकान है ना, इसीलिए।
अच्छा, सैलून चलाते हैं, अच्छा चल रहा है।
हाँ, अच्छा चल रहा है।
अच्छा, वर्तमान में जो उत्तरी गणपत जांगड़े हैं उनका कार्य आपको कैसा लग रहा है?
ठीक है।
ठीक है, तो वापस उन्हीं को चुनेंगे?
हाँ,
भाजपा का कोई ऐसा नेता का नाम बताइए जो उत्तरी गणपत जांगड़े को टक्कर दे सके।
अब ऐसा मेरे को अंदाज़ा नहीं है जी।
भाजपा नेता के बारे में कुछ जानते ही नहीं है।
नेतागिरी छोड़ के सब चीज़।
सर। इस समय कांग्रेस से आएगा देखना,
तो चलिए एक मिनट जी जी, ऑटो वाले से फिर एक बार जानकारी लेते हैं। क्या समस्या है आपको, इसको बताइए।
मेरा कोई समस्या नहीं है, मैं कांग्रेस सरकार से बहुत खुश हूँ।
अच्छा, खुश हैं?
हाँ,
नरवा गुरवा जो बाड़ी है सब खुश हैं, लेकिन यहाँ तो गाय बछड़ू छुट्टा घूम रही है।
वो सब खुश है सर साहब, तो उसको मैं नहीं जानता भाई, लेकिन मैं कांग्रेस सरकार से बहुत खुश हूँ, इतना तो मालूम है।
चलिए, बहुत अच्छी बात है, कांग्रेस सरकार से आप खुश हैं, ये अच्छी बात है। जिला बनने के बाद लोकप्रिय वाकई में उत्तरी गणपत जांगड़े की जो लोकप्रियता है वो दिनों दिन बढ़ी है। ठेले वाले से बात कर लेते हैं। भाई क्या नाम है आपका, कितने दिनों से यहाँ धंधा कर रहे हैं आप?
लालू देवांगन सर। मैं लगभग 6 महीना से।
6 महीना से।
6।
बस स्टैंड में लगता है कुछ समस्या है यहाँ पर कुछ?
बहुत समस्या है सर, यहाँ पानी का समस्या है, यात्रियों के बैठने की समस्या है।
अच्छा,
और गाय कर वो बहुत परेशानी है सर यहाँ। पानी का
तो यहाँ तो बोल रहे हैं कि यहाँ कुछ समस्या, कई लोग से बात किए,
पानी की समस्या तो यहाँ बहुत है सर। यहाँ पर पानी कहीं पर पानी नहीं है। यहाँ पर फ्रीजर लगा था, मुश्किल से 2 महीना चला है, उसके बाद बंद पड़ा है सर।
सामने में शौचालय दिख रही है, क्या है शौचालय में व्यवस्था ही नहीं है ठीक?
तो पीने का पानी थोड़ी है सर, उसको कौन पीने।
नहीं नहीं, शौचालय के लिए बात कर रहे हैं।
शौचालय ठीक है, हाँ शौचालय की व्यवस्था है, पानी की समस्या है, यात्रियों के बैठने की समस्या है, बहुत परेशानी हो रही है यात्रियों को।
अच्छा जी, नगर पालिका प्रशासन बस स्टैंड को लेकर कोई नहीं बना रही है क्या कि चलो यहाँ पर वाटर पंप को सुधार दिया जाए, पीने के पानी की व्यवस्था ठीक ढंग से कर दिया जाए, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं कर रही है?
नहीं कर रही सर वैसी कुछ।
यहाँ का अध्यक्ष क्या कर रहे हैं कि अध्यक्ष वगैरह को आप लोग कुछ दिए नहीं है, आवेदन नहीं दिए हैं क्या, या शिकायत नहीं किए हैं भाई बस स्टैंड का आलम ये है बोल के?
नहीं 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 किए सर,
अच्छा, ये सब बातों को छोड़िए, वर्तमान विधायक उत्तरी गणपत जांगड़े के कार्यकाल से कितने खुश हैं आप?
मैं बहुत खुश हूँ सर।
अभी तो आप बस स्टैंड में अव्यवस्था का आलम बता रहे हैं, तो विधायक से शिकायत भी कर सकते हैं।
नहीं नहीं नहीं, नगर पालिका से बोल रहा था सर, नगर पालिका से।
विधायक से खुश हैं लेकिन नगर पालिका से नाराज है। जी हाँ, ये बड़ी समस्या है। देखिए आपको बता दें, वर्तमान विधायक उत्तरी गणपत जांगड़े एक महिला है और यहाँ जो नगर पालिका परिषद है उनके अध्यक्ष भी महिला हैं। अब देखिए सामंजस्य यहाँ पर बिगड़ रहा है। विधायक को लोग पसंद कर रहे हैं लेकिन नगर पालिका परिषद के जो अध्यक्ष हैं उनके कार्य को यहाँ पसंद नहीं कर रहे हैं। पीने पानी की व्यवस्था यहाँ ठीक ठाक से नहीं है। और लोगों से ही बात करेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
अविनाश माथुर।
गुटखा खा रहे हैं लग रहा है, रोज खाते हैं?
हाँ।
कितना गुटखा खा लेते हैं?
7-8 ठो।
मुंह छोटा हो जाएगा भाई।
<laughs>
अच्छा, वोट डालने का उम्र हो गया है आपका?
मेरा तभी नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है।
नहीं।
अच्छा, युवा है, कुछ भी समस्या है आपको पढ़ाई लिखाई को लेकर?
नहीं, मैं तो
पढ़ाई लिखाई कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो?
नहीं, अभी पढ़ाई लिखाई बंद है।
क्या काम कर रहे हो?
अरे बस में चलता हूँ।
बस में चलते हैं, कमाई धमाई हो जाता है, परिवार चल जाता है बस से?
हो जाता है, अब चल जाता है सर।
अच्छा, चलिए चलिए कुछ और जनताओं से बात कर लेते हैं, इनसे जान लेते हैं कि क्या समस्याएं हैं। एक बात बताइए, यहाँ पर जब से आए तब से देख रहे हैं बस आ रही है जा रही है, बेतरतीब खड़ी के तरीके से बस खड़े हैं, पानी की व्यवस्था का ठीक ठाक नहीं है, गाय बछड़े जो है घूम रहे हैं।
पानी का व्यवस्था नहीं है सर यहाँ। गाय बछड़ों भी यहीं छोड़ के आ जा रहे हैं, गाय बछड़े को ज़्यादा दूर भी नहीं ले जा रहे हैं, यहीं छोड़ के आ जा रहे हैं।
बस स्टैंड की सबसे बड़ी समस्या क्या है, इसको बताइए।
अभी तो फिलहाल सर देखो पानी और दूसरा यहाँ रहने के लिए व्यवस्था नहीं है, मतलब बच्चे लोग बुजुर्ग लोग मतलब चक्कर भी खा रहे हैं और बैठने के लिए व्यवस्था ही नहीं है स्टैंड में। आप घुमा के देख लो पूरा कैमरा, कहीं व्यवस्था नहीं है बैठने का।
तो नगर पालिका इस पर कुछ कर नहीं रही है।
इस पर कुछ नहीं कर रही है सर वो।
हम आपको बता दें, मेरे पीछे आप देख रहे हैं ये आश्रय स्थल है, लेकिन ये एक आश्रय स्थल कम है और खंडहर ज़्यादा होते दिख रहा है। एक गेट है, यहाँ कोई रहता भी नहीं है, स्थानीय यात्री जो रात को रुकते हैं उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। पुलिस चौकी भी है तो बस स्टैंड से बाहर, वहाँ भी पुलिस रहती नहीं है। तमाम बस स्टैंड में अव्यवस्थाएं हैं, तमाम तरह के परेशानियां हैं, लेकिन जनता है, जाए तो कहाँ जाए। फिलहाल हम उत्तरी गणपत जांगड़े के कार्य टक्कर को लेकर यहाँ पर जनताओं से चर्चा कर रहे हैं। इस समय हम खड़े हैं सारंगढ़ के बस स्टैंड में और मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये है नंद पान ठेला। यहाँ पर रोजाना हजारों सैकड़ों के लोग पान खा के जाते हैं और पान दुकान हो और राजनीति की बात ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। आपको बता दें, हम चर्चा कर रहे थे क्या उत्तरी गणपत जांगड़े के सामने भाजपा का कोई उम्मीदवार है जो उन्हें टक्कर दे सकता है। तो आपको जानकारी के लिए बता दूं, भाजपा से इस समय मनोज लहरे, नंदनी वर्मा जैसे दिग्गज भाजपा के कार्यकर्ता हैं, वो टिकटार्थी हैं। वहीं जीवन रात्रे का नाम भी सामने चल रहा है। ऐसे कई भी दावेदार हैं जो उत्तरी गणपत जांगड़े को टक्कर दे सकते हैं, लेकिन इसमें हम जनता की राय जानने के लिए निकले हैं, जनता की राय जानते हैं। सबसे पहले पान दुकान वाले के पास चलते हैं। क्या नाम है भैया आपका?
दुलार बरेठा।
अभी वर्तमान में उत्तरी गणपत जांगड़े को टक्कर देने के लिए बीजेपी के कोई नेता आपको दिख रहे हैं?
नहीं दिख रहे हैं।
अच्छा, आपका प्रिय नेता कौन है, उत्तरी गणपत जांगड़े या भाजपा कोई और है?
उत्तरी गणपत जांगड़े।
तो आपको क्या लगता है पुनः उत्तरी गणपत जांगड़े सारंगढ़ विधानसभा सीट जीत पाएंगे या कोई भाजपा कोई उम्मीदवार जीत पाएगा? थोड़ा जोर से बोलेंगे, जनता को बताएंगे।
जीत जाएंगी।
उत्तरी गणपत जांगड़े जीत जाएंगी। तो यहाँ जो पान दुकान के संचालक है वो भी कह रहे हैं कि उत्तरी गणपत जांगड़े जीत जाएंगी, भाजपा दूर दूर तक टक्कर में नहीं है। यहाँ पर हम आम लोग खड़े हैं। भैया क्या नाम है आपका?
भैया मैं नहीं बोल सकता क्योंकि मैं एम्प्लॉय हूँ।
अच्छा, और एम्प्लॉई हैं, क्षमा करें, एम्प्लॉइज नहीं लेते हैं। तो यहाँ पर और भी लोगों से जानेंगे, दुकान वालों से जानेंगे, फल दुकान वालों से जानेंगे। यहाँ पर क्या नाम है भाई आपके, कहाँ रहा था?
राजेंद्र साहनी।
अभी वर्तमान में उत्तरी गणपत जांगड़े कार्यकाल कैसे लगा थे आप ला?
बढ़िया लागत है ओकर कार्यकाल।
अच्छा, उत्तरी गणपत जांगड़े के सामने में कोई भाजपा नेता हावे जो हा टक्कर दे सके ओला?
शायद नहीं तो दे सके।
आपके पहली पसंद का बने हैं अभी, उत्तरी गणपत जांगड़े या फिर और कोनो नेता है?
उत्तरी गणपत जांगड़े।
यहाँ भी उत्तरी गणपत जांगड़े की चर्चा है कि जिला बनाई है, जाहिर सी बात है वो लोकप्रिय नेता हो चुकी है। यहाँ पर और भी लोगों से बात करेंगे, ये बस स्टैंड का क्षेत्र है, आइए कुछ रिक्शा वालों से बात करते हैं, क्योंकि देखिए जिला बनने के बाद उत्तरी गणपत जांगड़े की जो लोकप्रियता है वो भारी बढ़ी हुई है। यहाँ पर कुछ लोग और हैं, उनसे मिलकर हम बात करते हैं। क्या नाम है बाबा आपके?
मेरा नाम अजीत राम।
अच्छा, आप आपसे जानकारी ले, छोटी सी जानकारी ले रहे हैं। वर्तमान में उत्तरी गणपत जांगड़े विधायक हैं कांग्रेस की। उत्तरी गणपत जांगड़े का कार्यकाल आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लगा।
उत्तरी गणपत जांगड़े के सामने कोई और नेता है जो उत्तरी गणपत जांगड़े को टक्कर दे सके?
फिलहाल तो अभी हमको तो ऐसी नज़र नहीं आ रही।
अच्छा, उत्तरी गणपत जांगड़े की जो लोकप्रियता है सारंगढ़ में बहुत ज़्यादा है, उनका व्यवहार, बात व्यवहार कैसा लगता है आपको?
बहुत अच्छा लगता है।
जिला उन्होंने बनाया, धन्यवाद देंगे उनको?
जी हाँ जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो देखिए यहाँ पर और भी लोग हैं, उनसे ही चर्चा करते हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका?
विजय कुमार।
अच्छा, एक जानकारी आपसे भी ले रहे हैं, उत्तरी गणपत जांगड़े का जो कार्यकाल है सारंगढ़ में वो कैसा है?
ठीक है।
ठीक है, कुछ राहत मिली है?
हाँ,
जिला उत्तरी गणपत जांगड़े ने जिला बनाया है, आप लोगों को कुछ राहत मिला है?
अभी तो नहीं मिला है।
क्या समस्या है आपकी?
हमारी अब मोहल्ला में पहले बार तो हम लोगों का पट्टा नहीं मिला है नहीं।
अच्छा, और
और।
150-200 साल से हम लोग वहाँ।
चलिए, पट्टा की एक बहुत बड़ी समस्या है। आपको बता दें सारंगढ़ में पट्टा को लेकर कई बार आंदोलन चले हैं, कई मोहल्लों आज भी ऐसे हैं जो बिना पट्टा के गुजर बसर कर रहे हैं पिछले 50 सालों से, 100 सालों से, लेकिन आज तक ना भाजपा इसका समस्या का निदान कर पाया है, ना ही कांग्रेस कर पाई है। बड़ा मुद्दा है पट्टा को लेकर, खासकर वार्डवासियों में आक्रोश रहता है। और भी जनता से हम जानना चाहेंगे कि वर्तमान विधायक के टक्कर में भाजपा का कोई नेता है या फिर कोई निर्दलीय नेता है जो उत्तरी गणपत जांगड़े को टक्कर दे सकती है। तो चलिए फिर और लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर एक और ऑटो वाले हैं हमारे साथ में। क्या नाम है भाई आपका?
नीलमणि मैत्री सराईपाली से।
क्या कर रहे हैं ऑटो में? पुट्ठा पुट्ठा दिख रहा है,
पुट्ठा पुट्ठा न पाते हैं।
कबाड़ी का धंधा करते हैं।
हाँ हाँ।
अच्छा, एक बात बताइए, उत्तरी गणपत जांगड़े के कार्यकाल को लेकर कैसा लग रहा है आपको?
बढ़िया लग रहा है।
उत्तरी गणपत जांगड़े के टक्कर में कोई नेता और है?
अभी तो नहीं है जी।
अच्छा, देखा है हमने सभी जगह बोल रहे हैं कि उत्तरी गणपत जांगड़े ज़्यादा लोकप्रिय है, उसकी लोकप्रियता का कारण क्या है?
उसका लोकप्रियता का कारण है कि छठी में पहुंच जाता है, मरनी हरनी पहुंच जाता है, शादी बार भी हम पहुंच जाता है निमंत्रण देने से, उन्हीं उन्हीं का लोकप्रिय है। और
तो अपने आदमियों के बीच पहुंचती होंगी ना, जिनकी जान पहचान है, कार्यकर्ता है, नेता है,
नहीं, कोई भी जैसे आम आदमी भी उसको निमंत्रण पर देता है ना, फिर पहुंच जाता है वो।
ऐसा, इसीलिए उसकी लोकप्रियता बढ़ी है, तो पुनः उसको जिता रहे हैं।
हाँ, जीतेगा, पुनः जीतेगा हमारे।
अब मान लो भाजपा कोई अच्छा नेता आ गया, उनको टक्कर दे दिया, तब
अब उसके तो टक्कर में अभी क्योंकि अभी उसके जैसे नेता नहीं है ना।
उनके कार्यकाल से काफ़ी खुश हैं। तो चलिए, इनके कार्यकाल से, उत्तरी कार्यकाल से कई लोग खुश हैं। कई लोगों का कहना है कि उत्तरी गणपत जांगड़े लोकप्रियता इसलिए लोगों के आवे निवेदन पर घर पहुंच जाती हैं, घर चली जाती हैं। चलिए, अच्छी बात है, वो लोकप्रियता बढ़ी है तो एक अच्छी बात है। और लोगों से जानने की कोशिश करते हैं। फिलहाल हम बस स्टैंड के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
किसान गुप्ता।
देख रहे हैं बस स्टैंड में अवस्था का आलम है, पीने की पानी को लेकर शौचालय तक, यहाँ तक कि रात को ठहरने तक की व्यवस्था यहाँ ठीक से नज़र नहीं आ रही है
यात्रियों के ठहरने के लिए भी कोई व्यवस्था नहीं है यहाँ।
जी।
अब आश्रय स्थल है, वहाँ यात्री लोग ठहर नहीं सकते, वहाँ खाना वाना बना, होटल बनता है, होटल है।
तो इसका कारण आप किसे मानते हैं कि इस तरह से बस स्टैंड में अवस्था बना हुआ है? ये अंतर्राज्यीय बस स्टैंड कहा जाए तो ठीक रहेगा, उड़ीसा से बस आ रही है, बनारस से बस आ रही है, फिर भी इस तरह का अव्यवस्था का आलम किसे दोष मानते हैं इसके लिए?
नगर पालिका दोषी है इसके लिए, तो
तो नगर पालिका क्या इसके लिए कुछ नहीं कर रही है यहाँ पर?
नहीं कर रही, कुछ नहीं कर रही है।
हमसे ज़्यादा आप यहाँ बस स्टैंड पर रहते हैं, बस स्टैंड की सबसे बड़ी समस्या जो आप बता रहे हैं उसको लेकर क्या बस स्टैंड यूनियन भी है, ये है, नेताओं से या फिर नगर पालिका से कुछ मांग रखी है
नगर पालिका से कई बार मांग रखा जा चुका है।
जी?
अब व्यवस्थित रहता है, कोई भी बाइक वाला कार वाला आके बीचों बीच खड़े कर देता है यहाँ पे अंदर में लाके। बरसात आता है तो पानी पूरा भर जाता है यहाँ। यात्रियों के रहने की व्यवस्था नहीं है, पानी व्यवस्था नहीं है। कई बार बोल चुके हैं नगर पालिका में जाके,
तो नगर पालिका कुछ नहीं कर रही है।
नहीं कर रही, कुछ करेंगे बोल के आश्वासन देते हैं लेकिन कुछ नहीं होता यहाँ।
नगर पालिका में भी कांग्रेस की सरकार है, विधायक भी कांग्रेस की है, राज्य में भी कांग्रेस की सरकार है, फिर भी सारंगढ़ का ये जो बस स्टैंड है पूरा अव्यवस्था का आलम जमा हुआ है।
हाँ, बहुत बहुत गलत और गंदा स्थिति है यहाँ। यहाँ ना तो पानी व्यवस्था है, ना तो बैठने की व्यवस्था है। पूरा धूप में यात्री लोग इधर उधर भटकते रहते हैं।
रात में जो यात्री हैं, खासकर उनमें महिलाएं भी रहती हैं, जशपुर से रायपुर यात्रा करने वाले भी रहते हैं, लेडीज़ रहते हैं, अगर मान लो किसी कारणवश उन्हें यहाँ रुकना है तब कैसे करते होंगे वो लोग?
रात को तो कोई व्यवस्था है ही नहीं। 10 बजे, 9:30 10 बजे आश्रय स्थल बंद हो जाता है, उसके बाद कोई व्यवस्था नहीं है। वो लोग कहीं पर भी फुटपाथ में रहते हैं और कोई सेफ्टी भी नहीं है।
इतना बड़ा बस स्टैंड है, सुरक्षा की व्यवस्था को लेकर बारे में बताइए आप, कोई क्या समस्या है? सुरक्षा की व्यवस्था यहाँ ठीक ढंग से है या नहीं?
नहीं है सुरक्षा व्यवस्था तो नहीं है। आए दिन किसी न किसी के साथ मारपीट हो रहा है, कि किसी का पर्स लेके कोई भाग जा रहा है, कोई और व्यवस्था हो रहा है, कोई सुरक्षा व्यवस्था नहीं बस स्टैंड अंदर में तो।
अच्छा, हम जनता से जानने की कोशिश कर रहे हैं कि विधायक के टक्कर में क्या कोई ये ऐसा नेता है जो आ सकता है भाजपा से, जो विधायक को टक्कर दे सके। आपको क्या लगता है उत्तरी गणपत जांगड़े का कार्यकाल कैसा है, और मान लीजिए वर्तमान में उत्तरी गणपत जांगड़े को यदि टिकट दिया जाता है तो उनके टक्कर में भाजपा का कोई नेता है?
भाजपा का तो अभी तक वैसा कोई नेता दिख नहीं रहा है उनके।
अच्छा, चलिए भाजपा के हम आपको दो चार नाम बता देते हैं। नंदराम लहरे का नाम चल रहा है, मनोज लहरे का नाम चल रहा है, नंदनी वर्मा का नाम चल रहा है, जीवन रात्रे हैं, ऐसे कई दिग्गज कार्यकर्ता हैं भाजपा के जो बड़े कार्यकर्ता माने जाते हैं, उनका नाम चल रहा है। ऐसे में आप कांग्रेस की तरफ जाएंगे या बीजेपी की तरफ जाएंगे?
अभी तो सोचे नहीं है उसके बारे में, क्योंकि कोई कभी अभी तक तो कुछ विकास नहीं हुआ है सारंगढ़ के।
जिला बनने के बाद के बारे में बताइए। जिला तो बन गया है, लोग उत्तरी गणपत जांगड़े के बोल रहे हैं, धन्यवाद दे रहे हैं, लोकप्रियता भी खासी बढ़ी है और जिला बन गया है, इस तरह से अव्यवस्था है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
नाम मात्र का जिला बना है, जिला तो बना है लेकिन कोई व्यवस्था नहीं हुआ है ना, कोई अभी तरक्की नहीं हुआ है इससे यहाँ का तो।
देखिए, खासी नाराजगी जनताओं के बीच भी है। कई लोग उत्तरी गणपत जांगड़े के कार्यकाल को पसंद भी कर रहे हैं, कई लोग बोल भी रहे हैं कि यहाँ अव्यवस्था का आलम है, जिला तो बना दिया है लेकिन यहाँ व्यवस्था नहीं सुधारा गया है, जो बुनियादी सुविधाएं होनी चाहिए वो बुनियादी सुविधाएं यहाँ पर नहीं मिल रही है। बस स्टैंड में अव्यवस्था का आलम है, सुरक्षा के नाम पर यहाँ सिर्फ एक चौकी दे दी गई है लेकिन वो भी किसी काम का नहीं है। फिलहाल जनता की नब्ज टटोलने का यह सिलसिला लगातार जारी रहेगा। हम सारंगढ़ विधानसभा के उस कोने तक पहुंचने की कोशिश करेंगे जहां तक पक्की रास्ते नहीं बल्कि पगडंडियां पहुंचती हैं। वहां जनता से जानने की कोशिश करेंगे कि वो वर्तमान विधायक से कितने खुश हैं या फिर नए चेहरे की तलाश में हैं। ऐसे ही और ख़बरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ SEN 24 पर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।